RO aro 2023 का Prelims का एग्जाम एक बार लीक हो चुका है, दोबारा ये एग्जाम होना है 22 दिसंबर 2024 को। इसका Mains का एग्जाम हो सकता है मार्च अप्रैल 2025 में, ठीक है। अब इस एग्जाम के लिए अगर आपने बिल्कुल अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, मैं कहूँगा बहुत ही ज्यादा सफिशिएंट टाइम अभी भी है। अभी भी आप एकदम अगर शुरुआत से तैयारी करना चाहते हैं, बिल्कुल इसी बार में सिलेक्शन ले सकते हैं। RO aro 2024 बोलेंगे इसको, या फिर RO aro 2023 का जो री एग्जाम होने वाला है उसका Prelims का कंप्लीट और Mains का complete group study for civil services का चल रहा है। इस बार पेड ग्रुप में एक्सक्लूसिव वीडियो भी हम दे रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ पेड ग्रुप वालों के लिए वो रहेंगे, ठीक है। अब चलिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है कि इस वाले एग्जाम में कितना safe score हो सकता है, कितना आपको टारगेट करना चाहिए, किस किस सब्जेक्ट पे ज्यादा फोकस करना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं और किन किन एरिया पे फोकस करके आप इसका Prelims का CUTOFF निकाल सकते हैं। उससे पहले एक और चीज है, कई सारे स्टूडेंट की ये अपील है, कई सारे स्टूडेंट की रिक्वेस्ट है, आप लोग प्लीज कमेंट करके बताइएगा कि क्या RO aro 2023 वाला, क्योंकि अभी प्री फिर से ही होना है अब तो, है ना, क्या ये फॉर्म का रजिस्ट्रेशन फिर से ओपन होना चाहिए कि नहीं। दूसरे स्टूडेंट का तर्क ये भी है कि भाई नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी इसमें 11 लाख जो है एस्पिरेंट ऑलरेडी इसमें सम्मिलित होने जा रहे हैं। 11 लाख लोगों ने फॉर्म भरा है, हालाँकि उतने लोग पेपर नहीं देते हैं, पेपर देने तो शायद 5-6 लाख भी अगर चले जाए तो बड़ी बात होगी। तो आप बताइए क्या लगता है आपको, फॉर्म का रजिस्ट्रेशन ओपन होना चाहिए कि नहीं? खैर, safe score पे बात करते हैं, कितना safe score हो सकता है प्रीवियस ईयर का CUTOFF के Analysis के हिसाब से, कितना टारगेट करना है, किस सब्जेक्ट पे कितना फोकस करना है, वो सारी चीजें देखते हैं। CUTOFF वगैरह तो पेपर के बाद ही पता चलेगा। खैर, अब देखिए, ये है प्रीवियस ईयर का CUTOFF, ठीक है। 2023 का, ए, सॉरी, 13 का ये है 148, 14 का है 142, 17 का 122, 16 का 129 और 2021 का अभी तक आया नहीं है, लेकिन अनुमान है 120 के आसपास होगा कुछ, ठीक। अब इसमें ये CUTOFF का वेरिएशन क्यों है, पहले वो समझो। पहली बात तो आरओ का आपको पैटर्न मैंने कई बार बताया हुआ है भाई, आरओ का पैटर्न क्या होता है। आरओ में इंटरव्यू नहीं होता है, सिर्फ आपका इसमें प्री है और फिर इसके बाद Mains है, और कोई स्टेज नहीं है। Mains के बेसिस पे सिलेक्शन होता है। प्री क्या है, सिर्फ और सिर्फ एलिमिनेशन स्टेज है। नंबर ऑफ सीट अभी तक 411 ही है। इधर उधर जो कई सारे चैनलों पे प्रसारित हो रहा है फर्जी फ्रॉड की खबरें, कोई डेढ़ हजार पोस्ट नहीं हुई है आरओ की, 411 है, बहुत ज़्यादा 500 के आसपास तक हो सकती है। मेरे हिसाब से उससे ज़्यादा होना बहुत ही नामुमकिन चीज़ है। तो 500 सीटें भाई, 15 गुना लोग सिलेक्ट होंगे। कितने लोग प्री में? सिर्फ और सिर्फ 11 लाख में से साढ़े सात हजार लोग ही सिलेक्ट होने वाले हैं। अगर आपको इनमें आना है, अभी से फोकस करिए, अभी से इस पे लगिए, बहुत ज्यादा देर मत करिए, अदरवाइज फिर इस वाली साल की वैकेंसी भूल जाओ। और RO aro कोई हर साल आती भी नहीं है कि वो अगले साल दे दोगे आप, समझ रहे हैं बात कि नहीं। ये पीसीएस की वैकेंसी हर साल आती है, RO aro की हर साल नहीं आती है। आप देखिए 2014, 2013, 14, फिर जो है 16 में पेपर लीक हो गया था क्योंकि फिर इसका नया री एग्जाम हुआ, फिर जो है 17 वाला हुआ, फिर 2021 वाला हुआ, फिर वो लटकते लटकते 2023 में आई, फिर उसका पेपर लीक हो गया। तो इस तरह से आरओ की कहानी चलती है। दूसरी बात यह कि ये वाले जो CUTOFF है ये बिना निगेटिव मार्किंग वाले हैं।
इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं थी तब, तब खूब जो है हाउ खाउ के नंबर दिए जाते थे, खूब नंबर लाते थे लोग। अब लेकिन भाई साहब और बहनी जी ये जो है निगेटिव मार्किंग इंट्रोड्यूस कर दी गई, तो तब से 122, 129, 120 इतना CUTOFF जाता है। प्री में क्या होता है, 200 नंबर का एग्जाम होता है, दो पेपर होते हैं RO ARO में। पहला पेपर होता है 140 नंबर का, उसमें जीएस होती है और प्लस रीजनिंग। जीएस मतलब वही history, polity, geography, economy, science, environment, current affair, UPG के, ये सारी चीजें, और प्लस उसमें रीजनिंग के 15 सवाल होते हैं, ठीक। दूसरा पेपर होता है हिंदी का 60 नंबर का, उसमें 6 टॉपिक होते हैं, हर टॉपिक से 10-10 क्वेश्चन आते हैं। तो 200 नंबर का पेपर, 200 मतलब 200 मार्क्स और 200 क्वेश्चन, इसमें से CUTOFF डिसाइड होता है, 1/3 होती है निगेटिव मार्किंग। तो ये previous year question के हिसाब से अगर आप देखें तो आपको टारगेट बनाना पड़ेगा कम से कम 140, अदरवाइज फिर भूल जाओ, समझ रहे हो कि नहीं। और ये लाना बिल्कुल अचीवेबल है, ये किया जा सकता है, आराम से किया जा सकता है, study for civil services की मदद लेके किया जा सकता है। 140 में ये समझिए कि 55 प्लस आपको लाने पड़ेंगे हिंदी में, ठीक है। और लोग लाते हैं 60 60 नंबर लाते हैं भैया, हिंदी में इतने बड़े बड़े धुरंधर होते हैं, आप यकीन नहीं मानोगे 60 60 ये नहीं कि एक आध लोग के आते हो, कई लोगों के आते हैं। तो जब कई लोगों के आते हैं तो ऐसा नहीं कि भाई ये बिल्कुल इंपॉसिबल चीज है, आप भी कर सकते हो, मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। तो हिंदी वाले पेपर में आपको मिनिमम से मिनिमम आप यहाँ पे 55 प्लस लाने पड़ेंगे। अगर आप किसी भी हालत में हिंदी में 50 से नीचे गए, मतलब आरओ का पेपर आपके हाथ से निकल गया, ठीक है। जीएस में चाहे जितने बड़े आप तुर्रम खान हो, जितने बड़े तोप हो, नहीं लाते हैं जो ज़्यादा ज़्यादा <clears throat> नब्बे पंचानवे उससे ज़्यादा मिलते नहीं है। 100 मतलब 140 पे आप 120 भी अगर नहीं ला सकते हो, बहुत मुश्किल होता है पेपर। RO ARO 2021 का पेपर आपने देखा ही होगा, 2023 का पेपर आपने देखा ही होगा। अभी कई सारे लोग जो है पहले सोचते थे इसमें बिल्कुल वनडे टाइप के एकदम डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल आ जाएंगे, हलवा टाइप के, वो जमाना गया, भूल जाओ वो सब। एक पीवाईक्यू की बुक उठाई और उससे सीधा जो है आरओ भी अंदर, पीसीएस भी अंदर, बीओ भी अंदर, भैया वो खत्म। आयोग डायनामिक पैटर्न पे है और पेपर लीक हो चुका है इसका तो 2023 वाला, अब तो और जोरदार पेपर बनेगा और बढ़िया पेपर बनेगा। आयोग ने वैसे भी RO ARO 2021 का और 2023 का पेपर बहुत ही शानदार बनाया था, बहुत तारीफ करी जाए, जितनी तारीफ करी जाए उतना कम है। बहुत शानदार क्वेश्चन फ्रेम किए गए हैं इसमें। कुछ क्वेश्चनों में आपको तकलीफ हो सकती है कि भाई आप करंट अफेयर में क्रोनोलॉजी पूछ रहे हो, ये कौन पूछता है, भाई वो आयोग है, पूरा नहीं पेपर करने देगा आपको। देखो एक बात, एक जो है जीवन का सत्य है यूपीपीएससी के छात्रों के लिए कि आप आयोग के uppcs, RO ARO, बीओ कोई भी पेपर दोगे, 100% ना आयोग आपको लाने देगा कभी, ना आप ला सकते हो, ना आज तक कोई ला पाया है और ना कोई ला पाएगा। क्यों? क्योंकि उसमें समस्या यह है कि प्री वाले पेपरों में हर बार 4-5 क्वेश्चन आयोग के गलत हो जाते हैं, और फिर आप लोग जो है ऑब्जेक्शन वगैरह भेजते हो, फिर आयोग को लगता है कि हाँ भाई ये तो मानवीय भूल थी, तो फिर आयोग उसको करेक्ट करता है। यह है पूरी गणित। तो कुल मिला के भैया अगर आपको RO ARO निकालना है, safe score 140 आप टारगेट करिए। 140 अगर आप टारगेट करेंगे निगेटिव मार्किंग को इंक्लूड करके, और ये बिल्कुल अचीवेबल है, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, बहुत रॉकेट साइंस नहीं है। ये वाला एग्जाम जो है फैक्ट बेस्ड एग्जाम है, इसमें आपको फैक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे, फैक्ट्स की क्रैम्पिंग करनी पड़ेगी, लगातार पेड क्विज लगानी पड़ेगी, टेस्ट सीरीज लगानी पड़ेगी। इसमें देखिए प्री का अगर आपको निकालना है, सिर्फ study for civil services का सिलेक्शन मटेरियल, रिकॉर्डेड वीडियोस जो पेड ग्रुप में एक्सक्लूसिवली दिए जाएंगे, पूरी पेड क्विज और टेस्ट सीरीज, अगर आपने ये लगा लिया आराम से, चाहे जैसा पेपर आ जाए, easy, moderate, tough, analytical, conceptual, हर हाल में Prelims का CUTOFF निकालने की आप जो है स्थिति में रह सकते हैं। हिंदी के लिए क्या करना है आपको, 55 प्लस चाहिए। हिंदी का पापा वीडियो देख डालो, वो तो फ्री में दिया हुआ है, उसकी पीडीएफ पढ़ डालो, प्लस हमने जितनी पेड क्विज लगवाई है इस पे तो सारे लगा डालो। करीबन पेड क्विज में ही हमने इसमें छह सात हजार क्वेश्चन की प्रैक्टिस करा रखी है, और प्लस इसके test series section wise full length अलग दी है। सिर्फ इतना कर लिया, पूरे पूरे नंबर ला सकते हैं आप, पूरे पूरे नंबर। पिछली बार भी जो है ऑलमोस्ट जो है पूरे क्वेश्चन आए थे, इस बार 2023 में जो पेपर लीक हो गया उसमें भी सारे प्रूफ दिए हुए हैं। अच्छा एक और चीज मैं बता दूं आपको, 2023 का जो पेपर भले ही बहुत टफ आया हो, भले ही किसी भी कोचिंग से इसमें जो है 30-40 क्वेश्चन भी ना निकले हो, लेकिन study for civil services से बाकायदा 140 क्वेश्चन निकले थे। और जब हमने टेस्ट सीरीज इसमें चेक ही नहीं करी है, वो भी मिला दो, करीबन 150 क्वेश्चन आए 200 में से, जो कि इतने टफ लेवल के पेपर के हिसाब से बहुत ज्यादा सफिशिएंट है। 2023 वाला अगर पेपर लीक ना होता, ज्यादा से ज्यादा इसका CUTOFF 125 से ज्यादा किसी भी कीमत में नहीं आता। 125 तो मैं ज्यादा ही बोल रहा हूं, 120 भी चला जाता तो बहुत बड़ी बात थी। इसका मतलब यह है कि study for civil services का selection material, paid quiz, test series, recorded video जो पेड ग्रुप में एक्सक्लूसिवली मिलेंगे, इतना अगर कोई स्ट्रिक्टली पढ़ ले, प्रैक्टिस कर ले, रिवीजन कर ले और study for civil services को स्ट्रिक्टली फॉलो कर ले, भाई अगर 80% इफिशियंसी भी दिखा दोगे ना, 80-85%, तो भी आराम से CUTOFF क्लियर हो जाएगा। अब जीएस में 140 में जो है जीएस प्लस रीजनिंग मिला के 85 कैसे लाए, उसके लिए पहले topic wise Analysis करते हैं। ये है topic वाइज, ठीक है। अब आप ये समझिए कि भाई किस topic से कितने क्वेश्चन आते हैं, तभी तो आपको पता होगा ना कि भाई कैसे 85 प्लस लाया जाए। इसमें देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो जीएस का topic है वो है करंट अफेयर। 35 से 38 क्वेश्चन आते हैं हर बार। आप समझ रहे हैं कितना बड़ा वेटेज है। देखो RO ARO में सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्ट है वो है हिंदी, दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है करंट अफेयर, तीसरा है मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मिसलेनियस, फिर है ज्योग्राफी, फिर है यूपीजी के। देखो you RO ARO में एक स्पेशल बात यह है कि आयोग हर बार RO ARO वाले पेपर में यूपीजी के यूपी स्पेशल खूब दबा के पूछता है, करीबन 15-20 सवाल इसी से आते हैं। और ज्योग्राफी भी इसमें खूब अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फैक्चुअली होते हैं, मतलब खूब दबा के पूछे जाते हैं ज्योग्राफी वगैरह से, 20-25 क्वेश्चन आराम से आ सकते हैं इसमें।
मिसलेनियस एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत ज्यादा हाई यील्ड है, बहुत कम पद्दी करनी पड़ती है और करीबन 20 सवाल के आसपास आपके सही करा सकता है। मिसलेनियस में वही सब आ गया, सेंसस, अर्बनाइजेशन, है ना, और प्लस जितनी आईएसएफआर रिपोर्ट हो गई, लाइव स्टॉक सेंसस हो गया, ऑर्गेनाइजेशंस हो गया, बहुत सारी चीजें जो मिसलेनियस में होती है वो हमारे बार पापा वीडियो देते हैं, उसी से कवर हो जाता है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब करंट अफेयर सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ठीक है। आर ओ आर ओ में देखो तीन टाइप का करंट होता है, एक हो गया नेशनल इंटरनेशनल, इससे करीबन 24-25 सवाल आते हैं, यूपी जी के यूपी बजट वगैरह से 5-6 क्वेश्चन आ जाते हैं, और इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स में जितने क्वेश्चन आते हैं करीबन 70-80% करंट से आते हैं। तो टोटल मिला के 35 से 38 सवाल आते हैं। मैं कह रहा हूं अगर आपने study for civil services का, आप जैसे 22 दिसंबर को एग्जाम है, ठीक है, तो 22 दिसंबर के लिए आप क्या करिए कि आप जो है study for civil services की मंथली करंट अफेयर का करंट अफेयर करंट पढ़ना चालू कर दीजिए, और कब से पढ़िए, नवंबर 2023 से पढ़ना चालू करिए, ठीक है। कुछ सोच समझ के ही मैं बोल रहा हूं, इसको आप जो है अवॉइड मत करिएगा। पिछले 9 सालों का एक्सपीरियंस है, दो बार खुद पीसीएस निकाले बैठे हैं तब जाके, और हजारों लाखों PCS, SDM, DSP, RO, ARO, BO बनाने के बाद ये कह रहे हैं। तो नवंबर 2023 से आप पढ़ना चालू कर दीजिए। study for civil services की मंथली करंट अफेयर की प्लेलिस्ट है, सारे वीडियो फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे उसमें। नवंबर से आप जो है मंथली देखना चालू कर लो। बाकी 22 दिसंबर जब आने वाला होगा तो एग्जाम से एक महीने पहले हम लोग टॉपिक वाइज उसका रिवीजन करा देंगे, और एग्जाम से करीबन 17-18 दिन पहले पापा वीडियो दे देंगे, पूरे के पूरे करंट अफेयर उसी से आ जाएंगे, टेंशन not बिल्कुल भी, ठीक है। तो करंट आपका ऐसे कवर हो जाएगा। करंट अगर आपने इस तरह से कवर किया तो आप जो है करीबन 34-35 तो क्वेश्चन करने की स्थिति में आ ही सकते हो, ठीक। हिस्ट्री से 20 से 30 बीस से जो है 23 क्वेश्चन आते हैं, इसका हमने पापा वीडियो हिस्ट्री का कंप्लीट दिया हुआ है, आर ओ आर ओ का आप देख सकते हैं। <coughs> ज्योग्राफी में खूब क्वेश्चन आते हैं, 14 से 25 क्वेश्चन आ जाते हैं। पॉलिटी में करीबन 10 क्वेश्चन, साइंस में 20, एनवायरनमेंट में 7 से 9, यूपीजीके के 15 से 17, इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये वाला, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। रीजनिंग के 14-15 हर बार आते हैं। अब इसमें फायदा उन्हीं लोग का होता है जो इंजीनियरिंग वगैरह के बैकग्राउंड के होते हैं या साइंस साइड वाले होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई रीजनिंग के लिए आप लोग कर ही नहीं सकते हो। रीजनिंग का एक हमने कोर्स जो है बाकायदा study for civil services के ऐप में दिया हुआ है, इवन उसका पापा वीडियो यूट्यूब वगैरह में भी फ्री में डला हुआ है, आप देख सकते हैं उसको। मिसलेनियस वाइज उसका सिर्फ पापा वीडियो से हो जाएगा काम, tension not. Art and culture से 2 क्वेश्चन आते हैं, उसका पापा वीडियो हमने पहले भी दिया हुआ है, वही देख सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा अपडेट होते नहीं है। एग्रीकल्चर का स्टैटिक वाला पापा वीडियो देखना है यहाँ पे 3 से 4, और बाकी जो एग्रीकल्चर की रैंकिंग, मिनरल प्रोडक्शन, वो सब आ जाता है मिसलेनियस में। तो ये टॉपिक है। अब इसमें आपको अगर निकालने हैं करीबन 85 प्लस, तो कैसे निकालोगे? देखो ये फोकस आपको करना है, ठीक है। पहली बात तो सबसे इंपॉर्टेंट तो हिंदी ही है, क्योंकि हिंदी भी एक सब्जेक्ट ही तो है। 60 क्वेश्चन आ रहे हैं ना भैया इससे, है ना, तो 60 में सबसे ज्यादा जरूरी तो हिंदी ही है, तो हिंदी सबसे पहले है। फिर आप जो है करंट अफेयर के अगर मान लो 30-34 सवाल अगर आपने study for civil services का मंथली वीकली स्ट्रिक्टली फॉलो कर लिया नवंबर 2023 से लेके एग्जाम तक, पूरा करंट अफेयर कवर ले जाओगे, उड़ा दोगे जाके, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हर बार देखिए एग्जाम से पहले ये माहौल बनाया जाता है हमारे हेटर्स द्वारा कि भाई ये ले लो, आंख ले लो, कान ले लो, नाक ले लो, पैर ले लो, मुंह ले लो, इनकी मैगजीन आ गई। भाई बेकार मैगजीन है, रद्दी है। बीस परसेंट क्वेश्चन में नहीं मिलेंगे आपको करंट अफेयर वगैरह में, जो ये आर ओ आर ओ का एग्जाम होता है और जो पीसीएस होता है बीओ में। यूपीपीएससी के सभी एग्जाम्स के लिए पीसीएस, आरओ, बीओ सिर्फ और सिर्फ study for civil services का करंट अफेयर फॉलो करना चालू करें। पिछले नौ सालों से study for civil services में हम जो करंट अफेयर डेवलप कर रहे हैं ना, वो पूरा यूपीपीएससी बेस्ड ही कर रहे हैं। यूपीपीएससी के एग्जाम को रेफरेंस मान के ही, उन्हीं को बेस बना के ही हम पूरा करंट अफेयर डेवलप करते हैं, वीकली वाला और मंथली वाला। आप समझ रहे हैं कि नहीं? तो करंट अफेयर पूरे पूरे क्वेश्चन सही करने हैं तो सिर्फ study for civil services को फॉलो करना है। जिसने जिसने फॉलो किया है वो वो आज जो है सिलेक्ट होके अंदर बढ़िया जो है मजे ले रहा है, ठीक है। तो करंट अफेयर में अगर तीस से चौंतीस क्वेश्चन अगर आपने कर सकते हैं, मिसलेनियस का बीस, ज्योग्राफी का पंद्रह भी आपने निकाल लिया, यूपीजीके का पंद्रह, भाई एक सौ, ये कितने हो गए देख लो। हिंदी में अगर आपके मान लो छप्पन आ गए, भाई एक आध गलती हो ही गई, छप्पन, current affair study for civil services से पूरा पढ़ के चौंतीस, मिसलेनियस बीस, ज्योग्राफी से पंद्रह, यूपीजी के पंद्रह, यही हो गया एक सौ चालीस। और बताओ, बाकी तो सब्जेक्ट ऐसा तो है नहीं कि पढ़ोगे नहीं, हिस्ट्री बिल्कुल ही छोड़ दोगे या ज्योग्राफी बिल्कुल ही छोड़ दोगे, है ना, या ये सॉरी, या हिस्ट्री छोड़ दोगे या पॉलिटी छोड़ दोगे या साइंस छोड़ दोगे या एनवायरनमेंट छोड़ दोगे या रीजनिंग छोड़ दोगे, कुछ नहीं छोड़ोगे ना, कुछ कुछ अपना प्रयास तो करोगे ही ना। तो आराम से किया जा सकता है, अचीवेबल पेपर होता है, लेकिन बस समस्या यही है कि टारगेट अपना जो है फिक्स रखें। देखिए इन सब टाइप के एग्जामों में फैक्चुअल नेचर होता है और उसमें फैक्ट्स आपको पढ़ने पड़ेंगे, रिसोर्सेज बहुत ज्यादा मत रखिए, दस चीजों को पढ़ने की जरूरत नहीं, दस फालतू बुक्स को लाके बुक कलेक्टर नहीं बनना है आपको। समझ में आ गई बात? भाई बुक कलेक्टर बनने से कुछ हासिल नहीं होना है, वो बुक बाद में रद्दी के भाव जाती है। उससे बढ़िया सिर्फ और सिर्फ study for civil services को स्ट्रिक्टली फॉलो करो, जितना दिया जाए study for civil services के पेड ग्रुप में, जो रिकॉर्डेड क्लासेस हम दे चुके हैं ऑलरेडी, इसकी सारे सब्जेक्ट की रिकॉर्डेड क्लासेस दे चुके हैं। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो उनको एग्जाम से करीबन बीस दिन या पच्चीस दिन पहले पापा वीडियो बना के हम फ्री में भी देना चालू करेंगे। कमेंट करिए और कम से कम इस वीडियो में पांच हजार लाइक आने चाहिए तो जरूर करेंगे, ठीक है। दूसरी चीज ये कि हमने हिंदी का पापा वीडियो ऑलरेडी फ्री दे दिया है, करंट अफेयर का हम मंथली ऑलरेडी फ्री देते हैं, करंट अफेयर का पापा वीडियो हम ऑलरेडी फ्री दे देंगे एग्जाम से पहले, मिसलेनियस एग्जाम से एक महीने पहले फिर से अपडेट करके दे देंगे, टेंशन वाली बात ही नहीं। ज्योग्राफी का ऑलरेडी दे चुके हैं, यूपीजी के ऑलरेडी दे चुके हैं, UP current affair monthly free में देते हैं, साइंस का पापा वीडियो ऑलरेडी दे चुके हैं, इसकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है बाकायदा, पॉलिटी वाला भी पापा वीडियो दे चुके हैं, एनवायरमेंट वाला भी दे चुके हैं, मतलब सारे चीजें, रीजनिंग का भी पापा वीडियो दे चुके हैं, रीजनिंग के पीवाईक्यू वाले पापा वीडियो भी दे चुके हैं, इवन मिसलेनियस का भी दिया हुआ है, बस इसको अपडेट करना है, आर्ट एंड कल्चर, एग्रीकल्चर सब कुछ फ्री में भी दिया हुआ है। तो study for civil services को एकदम जो है स्ट्रिक्टली फॉलो करके फ्री इनिशिएटिव का लाभ लेके भी आप जो है आरओ आरओ का एग्जाम का CUTOFF आराम से निकाल सकते हैं। safe score करीबन 140 का टारगेट रखेंगे, इतना टारगेट लेके चलेंगे तो आराम से किसी भी हालत में एग्जाम निकाल पाने की स्थिति में रहेंगे। बस ये ध्यान रखिएगा कि 10 सोर्सेज फालतू के नहीं, यूपीपीएससी के RO ARO या पीसीएस या बीओ के एग्जाम का सिर्फ एक सिंगल सोर्स है, वो है study for civil services. Study for civil services को स्ट्रिक्टली फॉलो कर लिया, selection material, paid quiz, test series, recorded videos जो पेड में एक्सक्लूसिवली दिए हुए हैं, इतना फॉलो करके RO ARO 2023 का जो एग्जाम जो 22 दिसंबर 2024 को होने वाला, आराम से उसमें CUTOFF निकाला जा सकता है, चाहे जैसा पेपर आ जाए, इजी, मॉडरेट, टफ, डिफिकल्ट, कॉन्सेप्चुअल। चलो सारे जवाब दे दिए, सारी चीजें क्लियर हो गई, कोई और चीज बची हो तो तुरंत कमेंट में लिख के पूछिए। और RO ARO में फोड़ के आना है, study for civil services team आपके साथ है, कुछ भी पूछना है, कोई कमेंट जो है, जो है कोई सजेशन, कुछ भी पूछना है तुरंत आप बताइए। चलो जाओ, अब जाओ जल्दी जल्दी अपना अपना खेल खेलो और safe score और CUTOFF निकाल के आओ, जाओ। चलो निकाल लोगे ना आप अपना safe score CUTOFF, चलो जाओ अपना अपना खेल खेलो।